तो ये पैर कोई श्रद्धा और भक्ति से नहीं छूता है, मगर वही उनका समर्थक या नेता जो पैर छू रहा है आज, कल जब पार्टी छोड़ के जाता है तो उनको खूब गाली देता है। इससे ये पता चलता है कि वो कमांड कर रहे हैं, मगर उनकी जगह पर निर्देश दिया है Tejashwi यादव ने, जो उप मुख्यमंत्री हैं उनके सरकार में।
Tejashwi
तो एक और जो कह रहे थे उसके अध्यक्ष उस पार्टी के कि I T Y T क्या है, उसी पार्टी के जो डिप्टी CM हैं बिहार के Tejashwi प्रसाद और लालू प्रसाद के पुत्र भी हैं, वो कह रहे हैं कि सोशल मीडिया पर अधिक से अधिक प्रचार करें अपने काम का, विभागीय मंत्री।
हम्म।
एक समय था जब इस पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं लालू प्रसाद जी, वो लाठी घुमावन तेल पिलावन लाठी घुमावन का नारा देते थे। तो कहे कि हमारा वोटर जो है वो अखबार नहीं पढ़ता, इसलिए हमको फर्क नहीं पड़ता है। तो इसका ठीक उलट Tejashwi ने अब कहा है। और सबसे बड़ी बात जो उन्होंने कही है कि पैर न छुआएं। राजनीति में ये एकदम छुतहा बीमारी की तरह फैली हुई है।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में महागठबंधन की सरकार बन गई है और इस सरकार ने काम करना भी शुरू कर दिया है। तमाम जो मंत्री हैं, चाहे जेडीयू के हों, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के हों या आरजेडी के हों, सभी ने अपना पदभार भी ग्रहण कर लिया है। लेकिन देखिए, आज Tejashwi यादव ने आरजेडी कोटे के मंत्रियों के लिए कुछ दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं कि कैसे काम करना है, क्या करना है और क्या नहीं करना है। एक बार फिर से हम आपको उन बातों को बता देते हैं जो छह बातें Tejashwi यादव ने अपने मंत्रियों को आदेश में दिए हैं। साफ तौर पे कहा है कि राष्ट्रीय जनता दल के कोटे से बने मंत्री विभाग में अपने लिए कोई नई गाड़ी नहीं खरीदेंगे। राष्ट्रीय जनता दल के मंत्री उम्र में उनसे बड़े कार्यकर्ता, शुभचिंतक, समर्थक या किसी भी अन्य व्यक्ति को पांव नहीं छूने देंगे। शिष्टाचार और अभिवादन के लिए हाथ जोड़कर प्रणाम, नमस्ते व आदाब की परंपरा को ही बढ़ावा देंगे। इसके अलावा देखिए, जो भी लोग उनसे मिलने आएंगे, उनसे वो जो पुष्प है या जो गुलदस्ता कहते हैं वो नहीं लेंगे, उसकी जगह पर किताब और कलम का आदान प्रदान को वो बढ़ावा देंगे। जो और लोग आएंगे उनके साथ शालीनता के साथ व्यवहार करेंगे, उनकी मदद करेंगे। इस तरह की छह बातें उन्होंने कही हैं। लेकिन आखिरकार ऐसा क्यों Tejashwi यादव को कहना पड़ा, क्या कारण रहे? क्या आरजेडी की छवि को बेहतर बनाने की कोशिश है या कुछ नया करने की कोशिश है? Tejashwi यादव अब सरकार में है, छह बातें मंत्रियों को उन्होंने कही है कि ये ये करिए, क्या इससे कुछ होगा?
देखिए, ये एक बहुत बड़ा कदम और सराहनीय कदम है, इसकी तारीफ़ करनी चाहिए। और हाल के दशकों में हमको नहीं लगता है कि किसी सरकार के मुखिया या उप मुखिया ने इस तरह का निर्देश अपने मंत्रियों के लिए जारी किया हो, और ख़ास करके उस पार्टी में जिसकी छवि बनाई जा रही है या पहले से रही भी है कि जंगल राज का शासन था उसके कार्यकाल में, तो उस पार्टी की ओर से ये मैसेज देना एक बहुत बड़ी बात है।
हम्म। हम्म।
और राजद में आ रहे बड़े पैमाने के बदलाव का, उसकी कार्य पद्धति में बदलाव का संकेत भी दे रहा है।
हम्म।
एक समय था जब इस पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं लालू प्रसाद जी, वो लाठी घुमावन तेल पिलावन, लाठी घुमावन का नारा देते थे, जिसका संकेत यही था कि विरोधियों पर लाठी से प्रहार करो या लाठी से डराओ उनको।
हम्म।
इसका मतलब यही था, वो कहें या ना कहें, मगर इसका संकेत यही था कि लाठी अपने पास रखो ताकि लोग डरें तुमसे।
हम्म। हम्म।
और उसी लालू प्रसाद ये भी कहते थे कि ये I T Y T क्या होता है, हमको इसकी समझ नहीं है और इससे कोई मतलब भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
फिर लालू प्रसाद ये भी कहते थे मीडिया के बारे में पूछे जाने पर कि आपके खिलाफ इतना निगेटिव छपता है तो आप उस पर क्यों नहीं प्रतिक्रिया देते हैं, तो कहे कि हमारा वोटर जो है वो अखबार नहीं पढ़ता, इसलिए हमको फ़र्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
तो इसका ठीक उलट Tejashwi ने अब कहा है। Tejashwi ने कहा है कि आप जो काम करें, यानी जो मंत्री उनके काम करें, सोलह मंत्री हैं राजद की सरकार में,
Tejashwi को जोड़कर सत्रह।
सत्रह, हाँ, तो जो काम करें उसको अपने सोशल मीडिया पर प्रचार करें उसका।
हम्म। हम्म।
तो एक और जो कह रहे थे उसके अध्यक्ष उस पार्टी के कि I T Y T क्या है, उसी पार्टी के जो डिप्टी CM हैं बिहार के Tejashwi प्रसाद और लालू प्रसाद के पुत्र भी हैं, वो कह रहे हैं कि सोशल मीडिया पर अधिक से अधिक प्रचार करें अपने काम का, विभागीय मंत्री।
हम्म। हम्म।
जो लालू प्रसाद चारा घोटाले में सजायाफ्ता हैं, सजा भुगत रहे हैं, उसी पार्टी के नेता Tejashwi यादव कह रहे हैं कि काम काज में मंत्री हमारे पारदर्शिता बरतें और तेज़ी से निपटारा करें काम का, लंबित नहीं करें, लम, उसको पेंडिंग ना रखें, कोई काम पेंडिंग ज़्यादा दिनों तक ना रखें और उसको जल्द से जल्दी उसका निपटारा करें, यानी बिहार का तेज़ी से विकास करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एक बड़ा बदलाव है।
हम्म।
साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि मंत्री नई गाड़ी न खरीदें।
हम्म।
तो ये ये वो समझ रहे हैं कि प्रदेश आर्थिक संकट में है, बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है और गाड़ी खरीदने में जो पैसा खर्च होगा उसका विकास के काम में उपयोग किया जा सकता है, जनता के भलाई के लिए उसका उपयोग किया जा सकता है। तो ये एक सकारात्मक और अच्छी सोच है, इसका सभी को स्वागत करना चाहिए। और अच्छी बात है कि भाजपा ने भी इसका स्वागत किया है इसकी आलोचना नहीं की है, आलोचना कर भी कोई नहीं सकता है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात जो उन्होंने कही है कि पैर न छुआएं।
हम्म।
राजनीति में ये एकदम छुतहा बीमारी की तरह फैली हुई है ये बात कि पैर छूते हैं, बड़े बड़े बुजुर्ग नौजवान नेता का पैर छूते हैं, धड़ाम से गिर जाते हैं पैर पर, और ये इतना हास्यास्पद और भद्दा दिखता है कि पूछिए मत।
हम्म। हम्म।
और नेता भी आनंद लेते हैं, वो रोकते नहीं हैं इसमें।
हम्म।
मैंने नहीं देखा कि कोई नेता ज़बरदस्ती किसी को मना किया हो या कहा हो कि पैर मत छुइए हमारा।
हम्म।
उनको मज़ा आता है, लगता है कि ये हमारा प्रभाव है। मगर वही उनका समर्थक या नेता जो पैर छू रहा है आज, कल जब पार्टी छोड़ के जाता है तो उनको खूब गाली देता है। तो ये पैर कोई श्रद्धा और भक्ति से नहीं छूता है, पैर छूता है कि उनकी कृपा दृष्टि मिल जाए तो हम आगे बढ़ जाएं, एमएलए बन जाएं, मंत्री बन जाएं, कोई लाभ वाला पद हासिल हो जाए, इसलिए पैर छूता है। तो इसको पहचाना है Tejashwi यादव ने और इसलिए उन्होंने मना किया है अपने मंत्रियों को कि पैर बिल्कुल न छुआएं, हाथ जोड़ करके प्रणाम करें। और भारतीय परंपरा भी रही है प्रणाम करने की, हाथ जोड़ के, और अभी कोरोना काल में तो पूरे विश्व में हाथ जोड़ के प्रणाम करने का एक चलन हो गया था।
हम्म। ये तो विधायकों को भी करना चाहिए।
बिल्कुल सबको, मतलब मंत्रियों को निर्देश दिया है तो मंत्री से नीचे भी ये जाएगा।
हम्म।
ये जो उन्होंने गाइडलाइन जारी किया है अपने मंत्रियों के लिए, तो ये समझिए कि पूरी पार्टी में ये धीरे धीरे लागू हो जाएगा। जब मंत्री ये सब करने लगेंगे तो उनका देखा देखी नीचे के लोग भी करने लगेंगे।
लेकिन सवाल सबसे बड़ा यही है कि Tejashwi ने अपने तरफ से कोशिश तो की, मंत्री सुनेंगे?
बिल्कुल सुनेंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि जब नहीं सुनेंगे तो उन्हीं की कृपा से वो मंत्रिमंडल में हैं, उन्हीं का चयन है।
हम्म।
अगर वो नहीं सुनेंगे तो उनके सामने ऑप्शन है Tejashwi के सामने कि वो उनको निकाल बाहर करें, तुरंत बदल दें, वार्निंग दें। तो इसलिए मंत्री तो सुनेंगे, उनको सुनना पड़ेगा। और Tejashwi में वो कैपेसिटी है कि वो अपनी बात मनवा लें।
हम्म।
ये संदेश जाना चाहिए था मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से सभी मंत्रियों के लिए, अपने कैबिनेट के सहयोगियों के लिए यह निर्देश उनको देना चाहिए था, मगर उनकी जगह पर निर्देश दिया है Tejashwi यादव ने, जो उप मुख्यमंत्री हैं उनके सरकार में।
हम्म। Tejashwi भावी उम्मीदवार है मुख्यमंत्री।
तो इस इससे ये पता चलता है कि वो कमांड कर रहे हैं।
हम्म।
मंत्रियों की ज़्यादा संख्या उन्हीं की है, आरजेडी की ज़्यादा के ज़्यादा मंत्री हैं सरकार में, और वो अपने मंत्रियों को ऐसा निर्देश दे रहे हैं, यानी एक तरह से सरकार की कमांड उनके हाथ में है। नीतीश जी ठीक है मुख्यमंत्री हैं, मगर असल जो एक्टिंग काम कर रहे हैं, जो काम करते हुए दिख रहे हैं, जो एक छाप छोड़ रहे हैं, वो Tejashwi यादव हैं।
हम्म। मतलब 2015 की महागठबंधन की सरकार और 2022 की महागठबंधन की सरकार में बहुत जमीन आसमान का अंतर साफ नजर आ रहा है।
बिल्कुल दिख रहा है। और ये हमको लगता है कि इस बात का जवाब भी है कि जो जंगल राज आ, कहा जा रहा है कि जंगल राज रिटर्न, जंगल राज रिटर्न, ये विपक्ष लगातार कह रहा है, खास करके भाजपा के लोग कह रहे हैं, तो उसका एक जवाब भी है।
हम्म। बीजेपी।
मगर इसके साथ ही जो अपराध बढ़े हैं हाल के दिनों में और लगातार खबरें आ रही हैं, तो अपराध पर काबू पाना पड़ेगा, तभी ये आलोचना जो हो रही है या जो आरोप लग रहे हैं उससे वो छुटकारा पा सकते हैं।
आरजेडी के लिए एक और समस्या ये भी है कि कहा जाता है कि सत्ता में जब रहती है तो उससे ज़्यादा उसके जो कार्यकर्ता हैं वो उदंड बाहर बहुत ज़्यादा मचा देते हैं, तो उनसे भी बचना बहुत ज़्यादा जरूरी है।
बिल्कुल ज़रूरी है। और वो कार्यकर्ता जो उदंडता करते हैं या जो लंपटाई करते हैं सड़कों पर और इधर उधर, तो वो यूं ही नहीं करते हैं, उनको संरक्षण रहता है बड़े नेताओं का।
हम्म।
तो जब पार्टी का सर्वोच्च नेता Tejashwi यादव, अभी मान लीजिए आपकी पार्टी के सर्वोच्च नेता हैं अभी, तो वो जब ये कह रहे हैं तो इसका मैसेज साफ है और ये नीचे के एकदम बिल्कुल समझिए कि पंचायत लेवल, गांव लेवल के कार्यकर्ताओं तक ये मैसेज जाएगा कि हमारा नेता ये कह रहा है, यानी अब हमको ये सब आदत छोड़नी पड़ेगी।
सर्वोच्च नेता। हम्म। पहले ये संदेश नहीं जाता था।
नहीं जाता था पहले तो, और उनको बढ़ावा दिया जाता था।
हम्म।
जो बाहुबली होता था, जो अपराधी छवि का होता था, जो रंगदार था अपने इलाके का, उसको पार्टी में सम्मानित किया जाता था, विधायक का, सांसद का टिकट दिया जाता था और मंत्री बनाया जाता था। कई नाम हैं ऐसे अभी भी, हालांकि उनके कैबिनेट में कई लोग ऐसे हैं जो दागी लोग हैं और जिनकी छवि अच्छी नहीं है समाज में, मगर उन पर काबू पाने के लिए Tejashwi ने जो ये कदम उठाए हैं ये बिल्कुल सराहनीय कदम है और इसकी तारीफ़ की जानी चाहिए।
हम्म। दागी है। हालांकि परिणाम का इंतजार करना होगा कि आगे क्या होता है, होता है।
क्या होता है, उनका कितना असर होता है, इसके लिए थोड़ा समय बिल्कुल लेना चाहिए।
तो Tejashwi यादव ने तो अपने तरफ से गाइडलाइन तमाम आरजेडी के मंत्रियों के लिए जारी कर दी है कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, पैसा बर्बाद नहीं करना है, बड़े बुजुर्ग कार्यकर्ता समर्थक से पैर नहीं छुआना है। और इसके अलावा जो मंत्री हैं, जो उनका विभाग है, जो काम कर रहा है, तो उसका प्रचार प्रसार भी करना है ताकि जो योजनाएं बनाई जा रही हैं वो लोगों तक पहुंचे, लोग उसे जान सके, समझ सके कि कैसे लाभान्वित हो सके। तो Tejashwi यादव तो फुल एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं, लगातार काम करते भी नजर आ रहे हैं, विभागों में बैठकें करते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जो वो कह रहे हैं, मंत्रियों को संदेश दे रहे हैं, कार्यकर्ताओं को, वो क्या जमीनी स्तर पर लागू होगा? होगा तो कब तक हो पाएगा, परिणाम क्या निकल कर आ पाता है, ये देखने वाली बात होगी। आरजेडी जिसकी छवि जो पहले जंगलराज की बनी थी, उसमें Tejashwi यादव सुधार लाने की कोशिश कर रहे हैं, कितना सुधार ला पाएंगे ये भी देखने वाली बात होगी। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।